हालो एवरिवान वेलकम बैक टू मैं चानल मैं सुमती और आज आई हूँ चौराई देमदीर यह चौराई देवी का मैंने इंटरंस है यह एक ग्राम देवत है यही पर आपको अपकी गाड़ी पार्ट करने और यहां से आपको ट्रेक करके जाना है यह पूने से सिफ 33 किलोमेटर है यह तलेगाव दाबाड़े में आता है आज यू गान सी स्टारिंग में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है इफ आप डेली वाक ए एक्सेसाइज नहीं करते तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा क्यूंकि पहाड़ी चड़ा या खाने के लिए और पीने के लिए कुछ नहीं मिलेगा जो कि आपको आते टाइम ही क्यारी करना है बट मेक शूर आप यहाँ पे कोई कच्रा ना करो यहाँ पे आपको जहां देखें वहाँ ग्रीनी ग्रीन दिखेगा जो कि बहुत खुबसूरत है क्योंकि एक जंगल है लेकिन यहाँ पे सब सेफ है यहाँ पे मोर की आवाज भी आती है पैरेट से बहुत सारे अलग-अलग तरह के पक्षियं आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे यह ट्रेक नियार अबाव टू-टू-3 किलोमेटर हो सकता है यहाँ पे विगडर में ज़्यादा क्रावन नहीं होता है लेकिन साटर्डे संडे को ज़्यादा लोग विजिट करते है इस आप स्पेशली पहारी ट्रेक के लिए यहाँ पे आना चाहते तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप अर्ली मॉर्निंग आ जाना सो आपको यहाँ पे बहुत ब्यूटिफुल एन्वार्मेंट देखने क को मिलेगा यहाँ पे फॉक भी देख सकते आप क्यूंकि यह विंटर सीजन है यह मंदिर का सेकेंड एंटरंस है और थोड़ा चलना है गाईस यह मंदिर का थर्ड एंटरंस यहां से आप सीधा मंदिर में जाओगे यहीं पे आपको शूज वगरा उतार के जाना है यहाँ पे शूराग भी मिलेगा और पैर दोने के लिए हाँ पे टाप भी है एक्जाक्ली मंदिर के सामने एक सीहा का स्टाचू है और यह अब हम पहुंचे हैं मंदिर यह है ब्यूटिफुल टेंपल जिसके लिए हमने पूरा ट्रेक किया है यह सीटी से बाहर ट्राफिक से दूर यह इतना खूबसूरत है और बहुत शान्त मंदिर है ज़्यादा क्राउड नहीं होती है यह मंदिर पहाड पर है और यह है चौराई देवी यह मंदिर जितना खूबसूरत है उतना ही आसपास का एरिया यह ग्राम दैवत भी है इफ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए और आप मेरे चानल पर नए हो तो ऐसा ही अलग-अलग ट्रावल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना न अबूलिय थैंक यू बाइ प्रूलिय ओड़ बाइ